Hey guys, this is Sonu Ahlawat. कैसे हो आप सब लोग? I hope ठीक ही होंगे और अपनी प्रिपरेशन भी अच्छे से कर रहे होंगे। तो यार मैं भी आपके लिए लेकर आ चुका हूं jeet ki udaan सीरीज का लेक्चर नंबर 8, जिसमें हम History का मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट कवर करने वाले हैं mediveal india, और जिसमें सबसे पहले आता है हमारा दिल्ली सल्तनत। डिटेल से कवर करने वाले हैं कि कैसे भारत के ऊपर मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना हुई, किसने किसको मारा, किसने गद्दी हथियाई, पूरा कवर करने वाले हैं। इससे पहले टोटल 7 लेक्चर हो चुके हैं जिसमें हमने प्राचीन भारत का इतिहास बिल्कुल डिटेल से कवर कर लिया है। चैनल के ऊपर एक प्लेलिस्ट मिल जाएंगी jeet ki udaan जीएस लेक्चर, जरूर देख लीजिएगा, सभी लेक्चर मोस्ट इंपोर्टेंट है, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिएगा, सभी लेक्चर लिस्टेड हैं। तो चलिए यार नोट्स बनाते हुए चलेगा, पेन और नोटबुक आपके हाथ में होनी चाहिए, डिटेल से कवर करेंगे। लास्ट लेक्चर जरूर देख लीजिएगा क्योंकि इससे थोड़ा सा रिलेट करते हुए मैं चलूंगा स्टार्टिंग में। तो mediveal india दिल्ली सल्तनत हम कवर करेंगे। उससे पहले आपको थोड़ा मैप के थ्रू समझा देता हूं कि लास्ट लेक्चर में हमने कहां छोड़ा था। मैंने आपको बताया था प्राचीन भारत के इतिहास में आखिर में जो अखंड भारत का निर्माण किया वो गुप्त साम्राज्य ने किया, लेकिन हर एक साम्राज्य का पतन जरूर होता है, गुप्त साम्राज्य का भी पतन हो जाता है और उसके बाद भारत में छोटे छोटे राजवंश बन के उभरने लग जाते हैं, जिसमें कुछ इस तरीके से होता है। गुप्त साम्राज्य के बाद थानेश्वर में वर्धन वंश यानी कि पुष्यभूति वंश आ जाता है, साथ ही गुजरात के आसपास चालुक्य वंश आ जाता है। यहां पर हमारा देखिए <clears throat> Pandya आ जाते हैं, पल्लव आ जाते हैं, चेर आ जाता है, साथ ही गोपाल वंश आ जाता है यानी कि पाल वंश आ जाता है, और राष्ट्रकूट आ जाते हैं, गुज्जर प्रतिहार आ जाते हैं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट राजवंश आने लग जाते हैं, जिसमें से कुछ शक्तिशाली होते हैं और कुछ थोड़े टाइम तक ही टिक पाते हैं। यानी कि भारत के बहुत सारे टुकड़े हो चुके हैं, बहुत सारे राजवंश भारत के अंदर फिलहाल हैं। लास्ट लेक्चर में हमने यहां पर छोड़ा था। अब क्या होता है, फिर से बारी आ जाती है एक अखंड भारत के निर्माण होने की, और इस बार भारत के अंदर मुस्लिम साम्राज्य घुसने लग जाता है। कैसे, ये मैप आपको पता चल गया, छोटे छोटे राजवंश हैं यहां पर। अब क्या होता है, इस मैप को देखिए। अब यहां पर आगे जो हम कवर करने वाले हैं, सबसे पहले मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना होगी। गद्दी पर जो बैठेगा qutub-din ऐबक बैठेगा, ठीक है, लगभग 1206 में मैं आपको बताऊंगा। वो जो साम्राज्य अपना बना लेगा वो इस तरीके से अपना साम्राज्य बना लेगा। देखिए qutub-din ऐबक एक्सटेंड कर लेता है यहां तक, दिल्ली में वो आता है और ये उत्तर भारत का पूरा एरिया कवर कर लेता है। उसके बाद थोड़ा आगे जब हम चलेंगे, खिलजी डायनेस्टी आएगा, मलिक काफूर के जरिए अलाउद्दीन खिलजी जो होता है वो इतना एरिया कवर कर लेता है, यानी कि गुजरात, राजस्थान और नीचे भी थोड़ा सा पहुंच जाता है और बाकी कश्मीर तक पहुंच जाता है, ये हो जाता है। अब थोड़ा सा अगर हम देखें दिल्ली सल्तनत के अंदर किस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन आते हैं, सबसे पहले ममलूक डायनेस्टी यानी कि गुलाम वंश जो आएगा वो इस तरीके से रहेगा। खिलजी डायनेस्टी थोड़ा सा और फैलाव करेगा अपनी सीमाओं का। उसके बाद तुगलक वंश आएगा जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, वो थोड़ा और शक्तिशाली होता है जो कि दक्षिणी भारत तक पहुंच जाता है इस तरीके से। उसके बाद फिर लोधी वंश आता है, लोधी वंश थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है, जिसकी वजह से जो जीते हुए राज्य थे वो भी वो हार जाते हैं और फिर से यहाँ पर छोटे छोटे राजवंश आने लग जाते हैं और लोधी वंश यहीं तक सीमित रह जाता है। उसके बाद फिर मुगल साम्राज्य एंट्री मारेगा जो कि पूरे भारत के ऊपर राज करेगा, ठीक है। ये मैंने आपको एक पहले ही आइडिया दे दिया कि इस तरीके से हम चलने वाले हैं।
अब देखिए सवाल उठता है कि भाई भारत के ऊपर मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई। आप सुनते हो खिलजी आएंगे ये भी मुस्लिम थे, मुगल साम्राज्य आएगा ये भी मुस्लिम थे, और बाकी और भी जो आएंगे वो सब मुस्लिम थे। कैसे ये सब कुछ? बाकी तो राजपूत भी थे इससे पहले तो, इससे पहले तो जाट भी थे, तो ये कैसे होता है? सबसे पहले देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये होता है भारत के अंदर एक लड़का आता है जिसकी उम्र केवल सत्रह साल होती है और भारत के ऊपर भयंकर आक्रमण वो करता है और वहीं से ही वो लूटपाट शुरू करता है और एक तरीके से वहीं से मुस्लिम साम्राज्य का उत्पन्न होना शुरू हो जाता है, यानी कि उत्पत्ति शुरू हो जाती है। अब कैसे? एक नाम है mahummand bin qashim, आपने सुना होगा अगर History पढ़ी होगी। क्या होता है, ये जो लड़का है इसका जन्म होता है सऊदी अरब में, एक जगह पड़ती है ताइफ, वहां पर इसका जन्म होता है। जब इसकी उम्र बारह तेरह साल होती है, ये एक कबीले का हिस्सा होता है जिसका नाम होता है अल शकीफ, ठीक है, उस कबीले का हिस्सा होता है। इसके पिता की मृत्यु जल्दी हो जाती है। इसका एक ताऊ होता है जिसका नाम होता है हैजाज बिन यूसुफ। ये उस टाइम पर इराक का गवर्नर होता है, थोड़ा शक्तिशाली होता है, थोड़ी पावर इसके हाथ में होती है। हैजाज बिन यूसुफ mahummand bin qashim को थोड़ा युद्ध वगैरह के बारे में रणनीति सिखाता है, लड़ना सिखाता है, हथियार वगैरह इसको चलाना सिखाता है और सेना को कैसे लीड करते हैं वो सभी चीजें सिखा देता है। उसके बाद क्या होता है, हैजाज बिन यूसुफ की एक लड़की होती है, बेटी होती है जिसका नाम होता है जुबेदा। अब जुबेदा से mahummand bin qashim का विवाह हो जाते हैं। अब हैजाज बिन यूसुफ का mahummand bin qashim भतीजा तो है ही क्योंकि ये इसका ताऊ है और साथ ही उसका दामाद भी बन जाता है। तो मतलब हैजाज बिन यूसुफ का सबसे भरोसेमंद जो आदमी होता है उस टाइम पर सऊदी अरब में, वो mahummand bin qashim बन जाता है। mahummand bin qashim की सत्रह साल की उस टाइम पर उम्र होती है। अब एक खलीफा होते थे उस टाइम पर, राजा नहीं बोलते थे वहां पर, खलीफा बोलते थे, ठीक है, जिसके अंडर सब कुछ आता था, उसके अंडर सेना होती थी। उस टाइम पर उसका जो खलीफा था अल वलीद वहां का खलीफा था और गवर्नर हैजाज बिन यूसुफ था। दोनों का खास आदमी था mahummand bin qashim. अब हैजाज बिन यूसुफ ने रणनीति बनाई कि भारत के ऊपर आक्रमण किया जाए और भारत में जो छोटे छोटे राजवंश हैं उनको खत्म किया जाए और इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार किया जाए। भारत के अंदर काफी धन भी है वो भी लूटा जाए और वहां पर अपना राज्य फैलाया जाए। तो भाई mahummand bin qashim की सत्रह साल की उम्र थी, उन्होंने भेज दिया कि जाओ सेना लेके जाओ और भारत के ऊपर आक्रमण करो। तो mahummand bin qashim निकल पड़ा, बढ़िया भारी भरकम सेना लेके, लगभग छह हजार घुड़सवारों की सेना, लगभग छह हजार ऊंट सवारों की सेना, कुछ पैदल सैनिक भी थे। और भारत के ऊपर लगभग अगर देखा जाए राजस्थान के रास्ते से होकर इसने आक्रमण कर दिया पंजाब और सिंध प्रांत के ऊपर। आक्रमण भयंकर था। वहां पर एक राजा हुआ करता था सिंध प्रांत का जिसका नाम था दाहिर, उसकी इन्होंने हत्या कर दी। और जो उत्तर भारत का जो एरिया था एक तरीके से, जिस सिंध पंजाब प्रांत, वो इसने अपने कब्जे में ले लिया। धन की भयंकर लूटपाट की, बढ़िया खून खराब हुआ और वहां पर कब्जा जमा लिया mahummand bin qashim ने।
अब देखिए, भारत के ऊपर जो पहला मुस्लिम आक्रमण हुआ वो किसने किया? अरबों ने किया, क्योंकि ये अरबी था, सऊदी अरब में इसका जन्म हुआ था, इन्होंने आक्रमण किया। लेकिन आप हिस्ट्री में हमेशा सुनते होंगे भारत के ऊपर जो मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना हुई वो किसने की? तुर्कों ने की, क्योंकि qutub-din ऐबक, मोहम्मद गजनी, गोरी ये सब तुर्की थे और आगे सब कुछ तुर्क चलता रहा। तो फिर ऐसा क्यों है, आक्रमण तो अरबों ने किया लेकिन फिर तुर्की स्थापना कैसे कर दिया? mahummand bin qashim का क्या हुआ, ये अपनी सीमा क्यों नहीं फैला पाया? इसका भी एक सवाल है। पहले तो क्वेश्चन अगर एग्जाम में ये बन जाए कि भारत के ऊपर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण किसने किया, तो आप mahummand bin qashim कहोगे, ठीक है, क्योंकि इसने वहां के राजा को, दाहिर को मार दिया था, हत्या कर दी और कब्जा ले लिया था। अब क्या होता है, mahummand bin qashim की उम्र लगभग वहां पर यह कब्जा करता है, बैठता है भारत के अंदर। अब लगभग 20 साल इसकी उम्र हो जाती है, 19-20 के आसपास इसकी उम्र हो जाती है। और ये रणनीति बनाते ही रणनीति बना ही रहा था mahummand bin qashim की भारत के ऊपर और जबरदस्त आक्रमण किए जाएं, दक्षिणी भारत में आक्रमण करे, पूर्वी भारत में आक्रमण करे, वहां भी काफी धन है, वहां के जो राजवंश है उनको अपने अंडर मिलाया जाए, उनके ऊपर भी राज कराया जाए। मुस्लिम धर्म को फैलाना इनका मकसद था, बढ़िया लूटपाट करना इनका मकसद था, तो ये रणनीति बना रहा था। लेकिन वहां पर सऊदी अरब या फिर इराक में होता क्या है, जो हैजाज बिन यूसुफ इसका ताउजी था उसकी मृत्यु हो जाती है और साथ ही जो खलीफा होता है अल वलीद उसकी भी मृत्यु हो जाती है। और उसके बाद जो नया खलीफा वहां पर बनता है अल वलीद का छोटा भाई अबद अल मलिक वहां का नया खलीफा बन जाता है। ये थोड़ा सा इसी टाइप का था, मतलब अच्छे व्यवहार इसका नहीं था, धोखे से ही इसने गद्दी हथियाई थी एक तरीके से। अब जो हैजाज बिन यूसुफ के प्रतिरोधी थे, यानी कि जो इनसे नफरत करते थे, इनके जो दुश्मन थे, उनके सहयोग से गद्दी पर बैठा नया खलीफा बना अवध अल मलिक, ठीक है। तो अब क्या हुआ, जितने भी सहयोगी थे हैजाज बिन यूसुफ के, उनको सभी को या तो बंदी बना लिया अल अबद मलिक ने, यानी कि नई खलीफा ने, या फिर सबकी हत्या कर दी। अब उनका हैजाज बिन यूसुफ का एक खास आदमी जो कि भारत सिंध प्रांत के अंदर था, mahummand bin qashim, ये भी उनका खास आदमी था। तो इसकी नजर अबद अल मलिक की उसके ऊपर पड़ी कि कहीं विद्रोह ना हो जाए, ये आके गद्दी ना छीनने लग जाए, तो इसने रणनीति बनाई कि mahummand bin qashim को भी खत्म करा जाए। अब देखिए, कारण यही बन जाता है कि अरब क्यों साम्राज्य स्थापित नहीं कर पाए मुस्लिमों का भारत के ऊपर। सबसे पहला कारण, दो तीन कारण इसके बताए गए हैं हिस्ट्री में और दोनों को मिला के भी एक कारण बताया गया है। एक कारण तो यह है कि जब mahummand bin qashim ने आक्रमण किया था प्रांत के ऊपर, भारत के ऊपर, सिंध और पंजाब प्रांत के ऊपर, वहां पर दाहिर राजा की जो हत्या की थी उसकी दो बेटियां थी, एक का नाम सूर्या और एक और कुछ नाम था परमिला कुछ ऐसा करके। दोनों को बंदी बना के उसने नया खलीफा जो बना था अबद अल मलिक, इसको एज अ तोहफे में भेज दिया था, ठीक है।
अब उन, उन्होंने, उन दोनों ने क्या किया, उन दोनों ने नए खलीफा को यह बोल दिया अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए, हत्या का बदला लेने के लिए, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम ने दाहिर की हत्या की थी, उन्होंने बोल दिया कि अब हमें मोहम्मद बिन कासिम तुम्हारे तोहफे के लिए भेज रहा है, जबकि वो हमारी इज्जत पहले ही लूट चुका है। इस तरीके से उन्होंने एक कहानी बना के बताई, ठीक है, History के कुछ सोर्सेज ये कहते हैं, जिसकी वजह से नया खलीफा गुस्से में आ जाता है और वो मोहम्मद बिन कासिम को वहां से बुलवा लेता है भारत से। और कहा जाता है कि इतने गुस्से में वो मोहम्मद बिन कासिम को जो बैल की खाल होती है उसमें लिपटवा देता है और उसमें दम घुटने से इसकी मृत्यु हो जाती है। दूसरा कारण यह है कि क्योंकि वो हैजाज बिन यूसुफ का सहयोगी था, इसीलिए नया जो खलीफा बना था वो इसे बुला लेता है भारत से और इसको एक इतनी कड़ी सजा देता है, बंदी बना लेता है और जबरदस्त मारपीट इसके साथ करते हैं, जिसकी वजह से इसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये दो तीन कारण बताए जाते हैं। कुल मिला के बात यह है कि 20 साल की उम्र में मोहम्मद बिन कासिम की हत्या कर दी गई थी, मार दिया गया था। किसके थ्रू? खलीफा जो नया बना था अब्द अल मलिक के थ्रू। यही बड़ा कारण था कि जो अरब थे वो मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना भारत के ऊपर नहीं कर पाए। क्लियर है ये चीज? तो 712 ईस्वी में पहला आक्रमण अरबों ने किया था, ये डेट नोट कर लीजिए, 712 ईस्वी में पहला आक्रमण अरबों ने किया था, मुस्लिम ये आक्रमण था। क्लियर है? थोड़ा आगे चलते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, अब एंट्री होती है भाई तुर्कों की, ये भी मुस्लिम थे। अब एक चीज मैं आपको बताता हूं, गजनी एक जगह है जो कि अफगानिस्तान के अंदर पड़ती है, काबुल के आसपास पड़ती है, ठीक है, मैप को अपने माइंड में लेकर आ जाइए। वहां पर एक तुर्की राजा कह लीजिए अल्पतगीन था, ठीक है। अल्पतगीन ने गजनी में एक बढ़िया तुर्क स्वतंत्र साम्राज्य की स्थापना कर ली। अल्पतगीन ने, लगभग 977 ईस्वी की ये बात है, ठीक है। तुर्क साम्राज्य इसने गजनी में बना लिया। और अल्पतगीन ने <clears throat> अल्प, अल्पतगीन का एक दामाद था जिसका नाम था शुबतगीन, याद रखिए शुबतगीन। शुबतगीन ने अल्पतगीन के अंडर रहकर ही भारत के ऊपर कई आक्रमण किए। भारत का सिंध प्रांत में ही एक राजा हुआ करता था उस टाइम पर, उत्तर भारत का, जिसका नाम लगभग जयपाल था, जयपाल सिंह। जयपाल सिंह के ऊपर बढ़िया आक्रमण किया, संघर्ष किया। ये एक हिंदू राजा था। जयपाल सिंह पराजित रहा था, सुबुतगीन ने उसको हरा दिया था और जिसकी वजह से जयपाल सिंह ने हत्या, अपनी आत्महत्या कर ली थी, ठीक है। तो उसके ऊपर इन्होंने कब्जा कर लिया था। अब सुबुतगीन की मृत्यु के बाद, सुबुतगीन की भी एक बार आगे जाके मृत्यु हो जाती है। अब सुबुतगीन की मृत्यु के बाद जो नया शासक बनता है गजनी में गद्दी पर बैठता है, वो उसका बेटा जिसका नाम होता है मोहम्मद गोरी, सॉरी महमूद, महमूद गजनी, सॉरी महमूद गजनी गद्दी पर बैठ जाता है गजनी में, तुर्क के साम्राज्य का उत्तराधिकारी बन जाता है। अब क्या होता है, उसका पुत्र, उसका पिता होता है सुबुतगीन। सुबुतगीन से प्रभावित होकर, क्योंकि उसने भारत के ऊपर आक्रमण किया था, हिंदू राजा जयपाल को हराया था, प्रभावित होकर लगभग 1000 ईस्वी से लेकर 1027 ईस्वी तक भारत पर 17 बार भयंकर आक्रमण किए महमूद गजनी ने, ठीक है। कहां से? गजनी से।
आक्रमण करने के बाद जबरदस्त धन लूटा इसने और एक आक्रमण 1025 ईस्वी में इसने किया था। उस टाइम पर गुजरात में सोलंकी हुआ करते थे, उनका एक राजा था भीम राव प्रथम, ठीक है, उस टाइम पर पर तो उस उसके टाइम पर यह आक्रमण हुआ था। सोमनाथ मंदिर के ऊपर इन्होंने जबरदस्त लूटपाट की थी 1025 ईस्वी में। और 1027 ईस्वी में mahemud gazni का लास्ट आक्रमण था जाटों के प्रति, ठीक है। तो इन्होंने यहां से ही शुरुआत कर दी थी मुस्लिम धर्म का प्रचार करना भारत के अंदर। उसके बाद क्या होता है, ये तो mahemud gazni तो वापस गजनी लौट जाता है। जो अपने छोटे मोटे राज्य ने जीते थे शुरुआत में, उनका वहां पर अपने सेनापति छोड़ जाता है जो कि इतने स्ट्रोंग नहीं थे। उसके बाद एंट्री होती है एक और मोहम्मद गोरी की। मोहम्मद गोरी लगभग ग्यारह सौ पिछहत्तर में 1175 में भारत के ऊपर पहला आक्रमण कर देता है। ये पहला आक्रमण अपना लगभग <clears throat> उत्तर भारत के ऊपर ही करता है, यानी कि ऊपरी हिस्से पर करता है पहला आक्रमण। उच्च पर ये अपना आक्रमण करता है जहां के कुछ राज्य जीत लेता है। उसके बाद एक और आक्रमण करता है ये 1178 ईस्वी में गुजरात साइड पर आक्रमण करता है, यानी कि जो सोलंकी बैठे हुए हैं वहां पर आक्रमण करता है। लेकिन उस टाइम पर सोलंकियों का एक राजा था, चालुक्य सोलंकी जो थे उनका राजा था जिसका नाम था मूलराज द्वितीय। उसके साथ इसका तगड़ा संघर्ष होता है क्योंकि वो भी बड़ा वीर शासक था और वो इसको माउंट आबू पर्वत के करीब वहां पर इसको हरा देता है अच्छे से अपनी मां की मदद से, क्योंकि उसकी मां जो थी वो भी काफी युद्ध में आगे थी। लेकिन उसके बाद जो मोहम्मद गोरी था, ग्यारह इसका एक गुलाम था, इसके साथ काम करता था ये कह सकते हैं मोहम्मद गोरी का, उसका नाम था qutub-din ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक पहले से ही जो उत्तर भारत में आक्रमण करते थे उसमें काफी साथ दे रहा था, क्योंकि वो इसके गुलाम था मोहम्मद गोरी का। अब क्या होता है, चालुक्य राजा मूलराज द्वितीय इसको हरा देता है ग्यारह सौ अठहत्तर के आसपास, लेकिन ग्यारह सौ सतासी में कुतुबुद्दीन ऐबक मूलराज द्वितीय को फिर से हरा देता है और उसका जो साम्राज्य है वो अपने अंडर कर लेता है, ठीक है। उसके बाद ग्यारह सौ इक्यानवे में एक और संघर्ष होता है तगड़ा गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। तराइन का पहला युद्ध के नाम से इसको जाना जाता है। तराइन का पहला युद्ध जो हुआ था मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान गोरी को हरा देता है जबरदस्त तरीके से। लगभग सत्रह पता नहीं छह, हाँ छह युद्ध इनके बीच में हुए थे पृथ्वीराज चौहान और गोरी के बीच में। और फिर दूसरा अगले साल ही तराइन का दूसरा युद्ध होता है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, जिसमें पृथ्वीराज चौहान को गोरी हरा देता है और पृथ्वीराज चौहान को वो बंदी बना लेता है। और इसके बाद और भी राजवंशों के ऊपर आक्रमण करते हैं और इसीलिए ये कहा जाता है भारत के ऊपर जो सबसे सफल आक्रमण और भारत के ऊपर जो मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना की अच्छे तरीके से, उसका जो मतलब स्थापना करने वाला माना जाता है वो मोहम्मद गोरी को माना जाता है। सबसे प्रभावी मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना करने वाला मोहम्मद गोरी ही था भारत के ऊपर। तो इसी वजह से, क्योंकि ये तुर्की थे, इसी वजह से तुर्क की स्थापना हो जाती है, तुर्क साम्राज्य की भारत के अंदर स्थापना हो जाती है, क्योंकि ये बार बार आक्रमण करते हैं कई बार। अब जैसे ही मोहम्मद गोरी राज्य जीत लेता है, उत्तर भारत को जीत लेता है, तो ये तो जीते हुए राज्य को अपने सेनापतियों को सौंप देता है, जिसमें से कुतुबुद्दीन ऐबक भी होता है, और ये तो अपना वापस गजनी लौट जाता है। और फिर आगे चल के 1206 में इसकी मृत्यु हो जाती है। कुछ जाट होते हैं, जाटों का एक समूह होता है जो कि इसके खिलाफ होते हैं, वो इसकी हत्या कर देते हैं। इसके बाद बारी आती है भारत के अंदर दिल्ली सल्तनत की स्थापना होने की और भारत के अंदर मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना होने की, और एक साम्राज्य जिसको प्रॉपर नाम दिया गया गुलाम वंश या फिर दास वंश या फिर ilbary dyansty या फिर ममलूक वंश, उसकी स्थापना हो जाती है। वो कैसे? अब फ्रेंड्स 1206 से 1290 तक गुलाम वंश दिल्ली सल्तनत के ऊपर राज करता है। अब सवाल ये उठता है जो कुतुबुद्दीन ऐबक है इसकी History क्या है, इसकी लाइफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अब देखिए, सबसे पहले तो सवाल यही उठता है कि भाई इसको गुलाम वंश क्यों कहा गया? तुर्की साम्राज्य था, तुर्क से वो आए थे, गोरी तो तुर्की था, तो तुर्क वंश क्यों नहीं इन्होंने रखा, इसका नाम गुलाम वंश क्यों रखा? गुलाम वंश इसलिए रखा क्योंकि जो कुतुबुद्दीन ऐबक था इसको गुलाम कहा गया। उस टाइम पर गुलाम प्रथा एक चलती थी, दास प्रथा उस टाइम पर चलती थी। क्या होता था उस टाइम पर, वहां पर जब भी किसी के पुत्र होता था, लड़का होता था, तो उसको गुलामी के लिए तैयार किया जाता था। जो व्यापारी होते थे उनको बेच दिया जाता था। व्यापारी जो राजा होते थे उनके साम्राज्य में जाकर उस गुलाम को वहां पर बेच देते थे। गुलाम का काम होता था जो सैनिक है उनकी सेवा वगैरह करना, तो इसलिए गुलामों को तैयार करना बहुत ही अच्छा माना जाता था, एक बहुत ही बड़ा धन माना जाता था कि हमने गुलाम तैयार कर दिया, और गुलाम को बेचा जाता था, खरीदा, खरीदा जाता था। तो एक तरीके से दास प्रथा थी, और जो ये दास प्रथा थी इसका जो शिकार बना वो कुतुबुद्दीन ऐबक बना था, तो इसीलिए इसको गुलाम वंश इसने नाम दिया। अब क्या हुआ था, कुतुबुद्दीन ऐबक को एक व्यापारी ने खरीदा था उस टाइम पर। फिर उस व्यापारी ने एक राजा था उस टाइम पर, नाम याद नहीं आ रहा, उसको इसने बेच दिया। उस राजा ने कुतुबुद्दीन ऐबक को उसके पुत्र थे, बेटे थे, जो कि युद्ध वगैरह की तैयारी कर रहे थे, क्योंकि ये भी युद्ध में काफी अच्छा था, तो इसने अपने बेटों को उनको युद्ध की कला वगैरह सिखाने के लिए दे दी। तो उस राजा की मृत्यु हो जाती है। फिर जो वो बेटे होते हैं वो इसे बेच देते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक को, गोरी को, ठीक है, मोहम्मद गोरी, जो कि मैंने आपको अभी बताया, मोहम्मद गोरी को बेच देते हैं। तो मोहम्मद गोरी का गुलाम हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक। उत्तर भारत में जो शुरुआती आक्रमण होते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक गोरी की सहायता करता है। यानी कि गद्दी पर बैठने से पहले, गुलाम वंश की स्थापना होने से पहले कुतुबुद्दीन ऐबक गोरी के युद्ध में, आक्रमण में काफी सहायता कर चुका है। क्लियर है ये चीज? तो फाइनली कुतुबुद्दीन ऐबक उसका सेनापति कह लीजिए या फिर उसका गुलाम कह लीजिए, गोरी तो अपना गजनी लौट गया और इसको यहां पर छोड़ गया। बारह सौ छह में गोरी की मृत्यु हो जाती है और गुलाम वंश की स्थापना कर देता है कुतुबुद्दीन ऐबक। तो क्वेश्चन बनेगा गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था, जो कि बारह सौ छह ईस्वी में इसकी स्थापना करता है और दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठ जाता है। लेकिन इसकी खास बात यह है कि इसने अपने आप को सुल्तान की उपाधि नहीं दी थी, ये सुल्तान नहीं बना था, इसने अपने आप को मलिक की उपाधि दी, ठीक है, साथ ही सिपाह सलाहकार की उपाधि इसने अपने आप को दी, यानी कि एक सुल्तान नहीं था ये दिल्ली सल्तनत का। और इसने जो अपनी राजधानी बनाई वो लाहौर को अपनी राजधानी बनाई और इसको लाख बख्श की उपाधि मिली थी, यानी कि इसको लाख बख्श कहा जाता था। क्यों कहा जाता? क्योंकि लाख बख्श का मतलब होता है लाखों की दक्षिणा देने वाला, तो ये लाखों की दक्षिणा देता था। काफी बड़े दिल वाला राजा इसको माना जाता था, सुल्तान तो नहीं था लेकिन बड़े दिल वाला माना जाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कुछ फैक्ट ये हैं कि इसने कुछ इमारतें भी बनवाई थी, जैसे कि इसने एक कुवत अल इस्लाम मस्जिद बनवाई थी दिल्ली के अंदर, जो कि भारत की सबसे पहली मस्जिद थी। नोट कर लीजिए, कुवत अल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। साथ ही ढाई तीन का झोपड़ा अजमेर में इसने बनाया। कुतुब मीनार की नींव इसने डलवाई, यानी कि कुतुब मीनार का निर्माण जो स्टार्ट करवाया वो इसने करवाया कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसकी याद में करवाया? बख्तियार काकी, जो कि इसका एक गुरु था एक तरीके से, उसकी याद में। क्वेश्चन बन जाता है बहुत बार कि कुतुब मीनार किसकी याद में बनवाया गया, तो बख्तियार काकी जो कि इसका गुरु था। अब देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी लाइफ में चार साल वो सॉरी लगभग चार साल राज किया, 1210 से और देखिए 1210 तक, यानी कि 1206 पर गद्दी पर बैठा, 1210 तक इसने राज किया, केवल चार साल ही, क्योंकि इसका यार लगभग जीवन आक्रमण करने में निकल गया, ठीक है। जब ये गद्दी पर बैठा बहुत सारे आक्रमण हुए इसके ऊपर, बाहर से भी आक्रमण हुए, इधर उधर से भी हुए, तो इसका लगभग जीवन आक्रमण में ही निकल गया। जब गोरी के साथ था तब भी बहुत सारे आक्रमण इसने किए थे, बहुत सारे युद्ध वगैरह इसने लड़े थे, लेकिन अपने दिमाग से काफी अच्छे से सिचुएशन को ये संभाल लेता था। तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कुछ जानकारी थी। आई होप आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। आई ठीक है, लाहौर इसने अपनी राजधानी बनाई थी। इसके बाद क्या होता है, इसकी मृत्यु हो जाती है। कैसे? 1210 में ये पोलो खेलता खेल रहा होता है, जिसको पहले चौगान के नाम से जाने थे। पोलो आज जानते हैं, पहले चौगान कहते थे। चौगान खेलते हुए घोड़े से गिरकर इसकी मृत्यु हो गई थी। पोलो होता है जब घोड़े पे बैठ के मतलब बॉल को मारते रहते हैं ना, कुछ ऐसा हॉकी टाइप सा, तो उसको बोलते हैं। तो घोड़े से गिरकर इसकी मृत्यु हो गई थी चौगान खेलते खेलते। अब देखिए पहले हम देख लेते हैं, ताकि हम आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कि जो गुलाम वंश होता है उसके कितने राजा हुए। लगभग 10 राजा यहाँ पर गद्दी पर बैठे, जिसमें से मोस्ट इंपोर्टेंट कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, साथ ही रजिया सुल्तान और साथ ही गयासुद्दीन बलबन ही रहे थे। यानी कि चार राजा इसके सुल्तान सबसे महत्वपूर्ण राजा रहे थे, बाकी सब ऐसा ही योग्य थे, थोड़े टाइम के लिए गद्दी पर बैठे और फिर निकल गए। सबकी डेट भी मैंने लिखी हुई है, हो चाहो तो आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हो क्योंकि काफी काम आती है। काफी सारी बुक वगैरह में आपको नहीं मिलेगा। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद डायरेक्ट इल्तुतमिश बता देते हैं, इल्तुतमिश के बाद रजिया सुल्तान बताते हैं, रजिया सुल्तान के बाद साथ ही गयासुद्दीन बलबन बताते हैं। ये बीच के बीच के राजाओं के बारे में कोई भी नहीं बताता। मैं यहाँ पर राजा कह रहा हूं, उस टाइम पर सुल्तान बोलते थे, तो इसके बीच में आप वो मत समझ लीजिएगा कि मैं कुछ गलत बोल रहा हूं। उसके बाद फ्रेंड्स कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद गद्दी पर बैठता है आराम शाह। आराम शाह गद्दी पर बैठता है। आराम शाह जो होता है वो यार एस, मतलब अयोग्य होता है, योग्य नहीं होता है गद्दी के लिए, बहुत आलसी माना जाता है। आलसी तो होगा ही क्योंकि नाम में ही आराम है, तो इसे तो कुछ नहीं करना था। 1210 पर गद्दी पर बैठा, 1211 में गद्दी से उतर गया। लगभग आठ महीने इसने शासन किया। उसके बाद जो गद्दी पर बैठता है वो बैठता है इल्तुतमिश। इल्तुतमिश कौन था? इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है। देखिए इल्तुतमिश 1211 में गद्दी पर बैठता है और 1200 लगभग 36 तक ये गद्दी पर राज करता है। इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये कुतुबुद्दीन का गुलाम था। इसके साथ भी कुछ कुतुबुद्दीन जैसा ही हुआ था। इसको बेचा गया एज अ गुलाम, व्यापारियों ने खरीदा, व्यापारियों ने किसी और को बेच दिया, उन्होंने qutub-din ऐबक को बेच दिया। कुतुबुद्दीन ऐबक खुद गोरी का गुलाम था, इसीलिए इल्तुतमिश तो गुलामों का गुलाम हो गया, गोरी का गुलाम ऐबक हो गया, ऐबक का गुलाम इल्तुतमिश, इसीलिए इसको गुलामों का गुलाम कहा जाता है। अब इल्तुतमिश को ही रियल फाउंडर माना जाता है गुलाम वंश का, यानी कि वास्तविक जो संस्थापक कहा जाता है गुलाम वंश का वो इल्तुतमिश को ही कहा जाता है, क्योंकि उसने तो सुल्तान की उपाधि नहीं ली थी ऐबक ने, तो इसने गद्दी पर बैठकर सुल्तान की उपाधि भी ली और काफी अच्छे अच्छे काम भी किए, अपनी जो सीमाओं का उनका भी इसने विस्तृत किया, यानी कि बढ़ावा दिया। ऐबक ने गद्दी पर बैठकर लाहौर को अपनी राजधानी बनाई थी, लेकिन इल्तुतमिश ने गद्दी पर बैठकर लाहौर को हटा के दिल्ली को अपनी राजधानी इसने बनाई थी। इल्तुतमिश ने एक चीज का निर्माण किया था जिसको तुर्क ए चहलगानी बोला गया। इसने अपने सबसे महत्वपूर्ण, सबसे खास 40 गुलामों का एक समूह बनाया जो कि हर टाइम इसकी सेवा में उपस्थित रहते थे। 40 गुलाम थे जिसको इसने बोला था तुर्क ए चहलगानी, तो उसका इसने निर्माण किया था। साथ ही इसने कुछ सिक्के भी चलाए थे जो कि चांदी के सिक्के थे उनको टंका बोला जाता था, और जो तांबे के सिक्के थे उस टाइम पर इल्तुतमिश के टाइम पर उनको जीतल बोला जाता था। यह भी इंपॉर्टेंट है, ये भी चीज नोट करने वाली है। तो इसको फाइनली सुल्तान ये बना और इसको वास्तविक संस्थापक माना जाता है गुलाम वंश का, यानी कि स्लेव डांस या फिर ilbary dyansty। अब इल्तुतमिश के बाद जो गद्दी पर बैठता है, यानी कि इसकी मृत्यु के बाद गद्दी पर बैठता है 1236 में एक रुकनी रुकनुद्दीन फिरोज शाह गद्दी पर बैठता है 1236 में इल्तुतमिश के बाद। अब जो भाई रुकनुद्दीन होता है ये इसी का ही पुत्र होता है इल्तुतमिश का, लेकिन ये भी एक अयोग्य शासक साबित होता है, गद्दी पर ज्यादा दिन तक नहीं टिकता है। और जिसके बाद गद्दी पर आता है आता है नया शासक, यानी कि नई सुल्तान जो कि रजिया सुल्तान। ये दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका थी जो कि गद्दी पर बैठी 1236 से 1240 तक, चार साल इसने गद्दी पर राज किया। और ये जनता के द्वारा चुनी गई थी। उस टाइम पर जो प्रजा प्रजा थी उन्होंने इसको गद्दे के लिए चुना, क्योंकि रुकनुद्दीन तो एक अयोग्य शासक था, इसलिए उसके बाद रजिया सुल्तान गद्दी पर बैठी। रजिया सुल्तान के खिलाफ काफी सारे लोग हुए भी कि महिला है गद्दी पर नहीं बैठनी चाहिए, लेकिन रजिया सुल्तान जब गद्दी पर बैठी उस टाइम पर पर्दा प्रथा चल रही थी, ठीक है, कि पर्दा करना जरूरत था महिला, महिलाओं के लिए। तो पर्दा प्रथा को रजिया सुल्तान ने खत्म किया और दरबार में बिना पर्दा यानी कि टोपी और काबा बोला जाता है जो कि पहना हुआ है, यानी कि एक कोट टाइप होता है पुरुषों की तरह दरबार में आने लग गई थी। इस तरीके की टोपी और इस तरीके का ये जो काबा इसको बोला जाता है, तो, टोपी और काबा पहन के आने लग गई थी, यानी कि पर्दा प्रथा को इसने खत्म कर दिया था। अब रजिया के कुछ खास थे, एक युकुत था रजिया का एक खास आदमी था जिसने इसको प्रधान पद दिया था। उसके बाद कुछ लोग इनके खिलाफ भी थे, एक अल्तुनिया था जो कि इसके खिलाफ था, विद्रोह कर रहा था, और आगे चलकर अल्तुनिया और बाकी जो इसके विद्रोही थे उन्होंने इसके बंदी भी बना लिया था, जिसके बाद रजिया सुल्तान और अल्तुनिया का विवाह भी हो गया था। लेकिन आगे चल के हिस्ट्री के कुछ सोर्सेज ये कहते हैं कि अल्तुनिया और रजिया सुल्ताना की हत्या कर दी गई कैतल के पास। कुछ कहते हैं डाकुओं के थ्रू हत्या करी गई, कुछ कहते हैं जो इनके विद्रोही थे, जो नहीं चाहते थे गद्दी पर बैठे, गद्दी हत्याना चाहते थे, सत्ता हत्याना चाहते थे, उन्होंने इनकी हत्या करवाई। जो भी हो, 1240 में रजिया सुल्ताना की हत्या हो जाती है और जिससे इसकी शादी होती है अल्तुनिया, उसको भी हत्या कर दी कर दी जाती है। अब रजिया सुल्तान के बाद शासक गद्दी पर बैठे जो कि अयोग्य शासक थे, जिन्होंने कुछ खास नहीं किया। 1240 में मोइनुद्दीन बैरम शाह गद्दी पर बैठता है, कोई खास राज नहीं किया। अलाउद्दीन मशूद शाह गद्दी पर बैठता है, नसीरुद्दीन महमूद गद्दी पर बैठता है। ये तीन शासक गद्दी पर बैठता है लगभग 1240 तक, 1265 तक ये तीन शासक करते हैं राज, जिन्होंने कुछ खास नहीं किया था गद्दी पर बैठा बैठकर। अब नसीरुद्दीन महमूद, याद रखेगा ये नाम, आपको इसके बारे में कुछ बताने वाला हूं। जब ये गद्दी पर बैठा था, इसी टाइम पर एक <clears throat> इंसान था, इंसान फिलहाल हम इसको लेकर चलेंगे, जिसका नाम था गयासुद्दीन बलबन। ये इल्तुतमिश का दास था। इल्तुतमिश ने जो तुर्क ए चलगानी, तुर्के चहलगानी 40 दासों का, 40 गुलामों का जो समूह बनाया था, उसका ये सदस्य था बलबन, यानी कि एक तरीके से इल्तुतमिश का गुलाम था, दास था। ये पावर में आ जाता है, यानी कि ये गद्दी हत्या लेता है। किससे हत्या लेता है? नसीरुद्दीन महमूद से। किस तरीके से, रणनीति कैसे शुरू, रणनीति कैसे शुरू करता है? ये अप, इसकी एक पुत्री होती है, इसका विवाह कर देता है नसीरुद्दीन महमूद से, और यहीं से ही ये गद्दी हत्या लेता है, क्योंकि नसीरुद्दीन महमूद इसको सारी सत्ता सौंप देता है, क्योंकि ये विवाह कर देता है अपनी पुत्री का इससे। अब पावर में आ रहा है हमारा गयासुद्दीन बलबन, इसका पूरा नाम था। लगभग 1265 से 1287 तक इसने राज किया और गुलाम वंश का सबसे प्रभावी प्रतापी राजा इसको माना जाता है, यानी कि सुल्तान माना जाता है, जिसने सबसे ज्यादा काम किए।
गद्दी पर बैठते ही सबसे पहला काम तो इसका ये था, जो इल्तुतमिश ने तुर्क ए चहलगानी बनाई थी, 40 दासों का समूह बनाया था, उसको खत्म किया, उसका पतन किया, ठीक है, यानी कि इस तरीके का अब कोई समूह नहीं था। उसके बाद इसने जो रजिया सुल्तान की हत्या की गई थी दिल्ली के आसपास जो डाकू के कबीले रहते थे उन सभी को इसने खत्म करवाया बलबन ने। इसी के साथ साथ इसने खुफिया विभाग की भी स्थापना करी और अपने नाम के सिक्के भी चलवाए। और सबसे इंपॉर्टेंट, बलबन ने ही सिजदा और पाबोस प्रथा की शुरुआत करवाई थी। इसका क्या मतलब होता है, जो सिजदा होता है इसमें सुल्तान को सभी को झुककर नमस्कार करना होता था, यानी कि इज्जत बख्शनी होती थी झुककर नमस्कार करना। और जो पाबोस था सभी को अपने सुल्तान के पैर चूमने होते थे, ठीक है, उसको इज्जत बख्शनी होती थी, इसलिए ये इसने प्रथा शुरू करवाई थी। तो एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं कि जो पाबोश और सिजदा ये प्रथा थी ये कौन से शासक ने शुरू करवाई थी, तो इसका नाम हो जाएगा बलबन ने ही इस प्रथा को शुरू करवाया था। क्यों करवाया था? ताकि अनुशासन बना रहे और जो इसके साम्राज्य के उस टाइम के जो अमीर थे उनको उनका घमंड तोड़ने के लिए इसने इस प्रथा की शुरुआत करवाई थी। तो याद रखिएगा इसका पूरा नाम था गयासुद्दीन बलबन। 1265 से लेकर 1287 तक इसने राज किया था और ये इल्तुतमिश का एक गुलाम था। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जब गद्दी पर इल्तुतमिश बैठा उसने अपनी सीमा को फैलाया, लगभग बिहार से भी आगे अपनी सीमा को ले गया था। उसके बाद जब बलबन गद्दी पर बैठा लगभग वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल तक अपनी सीमा का इन्होंने फैलाव कर लिया था बलबन ने, जो कि मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में भी क्लियर करा दूंगा। अब सवाल उठता है कि गुलाम वंश का आखिरी शासक कौन था? गयासुद्दीन बलबन आखिरी शासक नहीं था। गुलाम वंश चला 1206 से 1290 तक, इसने 1287 तक राज किया। लास्ट जो शासक था गुलाम वंश का वो देखिए, वो था शमशुद्दीन कैमूर्स, जो कि 1287 से 1290 तक गद्दी पर बैठा। क्वेश्चन बहुत ज्यादा बनता है कि गुलाम वंश का आखिरी शासक कौन था? शमशुद्दीन कैमूर्स था, जो कि बलबन के बाद गद्दी पर बैठा था, ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाया। तो फ्रेंड्स आज के इस लेक्चर में हम केवल यही रखेंगे गुलाम वंश तक ही। मैंने आपको डिटेल से कवर करा दिया कि कैसे भारत के ऊपर मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना ही किसने की, तुर्कों ने की। ये जो आए थे गजनी, ये तुर्क थे, इन्होंने स्थापना करी थी। और मोहम्मद बिन कासिम अपना अरब साम्राज्य स्थापित करने में क्यों असफल रहा, उसका भी फंडा मैंने आपको, उसका भी किस्सा अच्छे से समझा दिया। तो 1290 में हमारा खत्म होता है गुलाम वंश, जिसको ममलूक वंश भी बोला जाता है, ilbary dyansty भी बोला जाता है और इंग्लिश में उसको slave dynasty भी बोला जाता है। तो चार नामों से इसको जाना जाता है। क्यों जाना जाता है वो भी मैंने आपको बता दिया। इसके बाद आता है दूसरा राजवंश, जो कि होगा हमारा खिलजी राजवंश, ठीक है, जो कि अगले लेक्चर में हम, हम कवर करेंगे। खिलजी ही नहीं, उसके आगे भी हम कवर करेंगे, खिलजी करेंगे। उसके बाद हमारा सैयद वंश भी आएगा जो कि ज्यादा दिन तक नहीं टिकता, लोधी भी आएगा, तुगलक वंश भी आएगा और लोधी वंश के बाद मुगल साम्राज्य आएगा। वो को तो थर्ड लेक्चर में हम फाइनल कर देंगे। नेक्स्ट लेक्चर जो आएगा लेक्चर नंबर 9, उसमें हम ये तीन चार साम्राज्य खत्म करेंगे। पहले खिलजी देखेंगे, उसके बाद तुगलक आएंगे जो कि अपने साम्राज्य की स्थापना करता है काफी ज्यादा, और उसके बाद सैयद आएगा और उसके बाद हमारा लोधी वंश आएगा, इब्राहिम लोधी, बहलोल लोधी वाला, उसके बाद मुगल आएंगे, ठीक है। तो दो लेक्चर में हमारा पूरा खत्म। और एक और इंपॉर्टेंट चीज बताना भूल गया, शायद बता दिया भी हो, इल्तुतमिश ने ही जो इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया था, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक तो नींव रखवाता है, निर्माण शुरू होता है, 1210 में उसकी मृत्यु हो जाती है, उसके बाद इल्तुतमिश बैठता है, जो पूरा निर्माण होता है, पूरा बनवाता है उसको कुतुब मीनार को, वो इल्तुतमिश ही बनवाता है, ठीक है। ये चीज नोट कर लीजिएगा, बेसिक सी चीजें सबको पता ही होगा। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में, कल के लेक्चर में हम खिलजी से कवर करेंगे, कल नहीं एक दो दिन बाद ही आएगा क्योंकि प्रीमियम लेक्चर है, लाने में थोड़ा टाइम तो लग ही जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, पसंद आया लाइक करिएगा, दोस्तों का शेयर करिएगा, नोट्स बनाते रहिए, रिवीजन करते रहिए, और दी करंट अफेयर्स तो एवरी संडे शाम 5 बजे आता है, उसको भी फॉलो करते रहिए। जिस भी एग्जाम किया मन लगा के प्रिपरेशन करिए, डेली पढ़िए, चाहे थोड़ा पढ़िए लेकिन डेली पढ़िए। चलिए यार, पसंद और लाइक करिए, सभी से शिकायत ये है लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, कमेंट नहीं करते। कमेंट तो मैं आपकी पढ़ता हूँ, अच्छी अच्छी कमेंट करा करिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, बहुत जल्द वीडियो में मिलूंगा कल ही, तब तक के लिए जय हिंद।